तो जैसा कि आप जाते हैं कि रीट का एक्जाम आने वाला है और ये 25 अपरेल को होगा तो रीट बेसिकली क्या है रीट है राजिस्थान के लिए एक टीचर eligibility test होता है उसी को हम बोल देते हैं short में रीट तो इसके लिए आप जो तैयारी कर रहे हैं वो भी करते रहें लेकिन साथ-साथ जो previous year में questions पूछे गए हैं उनको भी आपको साथ-साथ करना चाहिए क्यूंकि इससे आप exam के pattern को समझ पाते हैं और आपके अच्छी understanding बनती है तो रीट के exam में जो section 4 है उसमें एक यह subject आता है social studies अगर आपका भी subject social studies है तो आप यहां से previous year questions की preparation कर सकते हैं मैं यहां पर previous year questions जो कराऊंगी उसमें साथ-साथ additional knowledge भी देती रहूंगी तो आपको काफी benefit मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला question है भारत के सम्विधान के प्रस्तावना में उनलीगित हम भारत के लोग से क्या तात परिया है तो आपने देखा होगा जो प्रस्तावना हमारी start होती है वो start होती है हम भारत के लोग से तो हम भारत के लोग उसमें उससे मतलब क्या है तो इसमें option दिये हुए है संप्रभूता भारत के मुख्यनिय अधीश में नहीं थे संप्रबुता भारत के लोगों में नहीं था, या फिर राजनीतिक दलों में नहीं था, या फिर रोक्सवा के अधक्ष में नहीं था, तो इसका answer हो जाएगा second option, संप्रुबुता भारत के लोगों में नहीं था, बढ़ते हैं next question की तरफ, next question है भारत के सम्विधान के किस अनुछेद के अंतरगत एसपरश्यता को समाप्त किया गया है एसपरश्यता होती है untouchability जो की lower caste जो होती थी उसको face करनी पड़ती थी तो इसको abolish कर दिया गया है किस article के द्वारा ये किया गया है article 17 के द्वारा तो इसका answer हो जाएगा be option next question है भारत के सम्विधान के किस भाग में मूल करतव्यों को सन्निहित किया गया है मतलब ये जो मूल करतव्य है जब हमारा सम्विधान बना था उस time पर नहीं थे ये मूल सम्विधान में नहीं थे ये बाद में जोडे गए है तो ये जोडे गए है 22 सम्विधान संशोधन के द्वारा 1976 के द्वारा तो इसमें आ जाएगा c में है ये अवेलेबल है ये है पार्ट फोर्थ ए में तो यह जोड़े गए हैं बाइसवे सम्विधान संशोधन के द्वारा फंडामेंटल ल्यूटीज नेक्स्ट किस्टिन है भारति सम्विधान का नुछेज 25 संबंदित है तो आप जानते ही होंगे आर्टिकल 25 से 28 तक के लिए धार्मिक स्वतन्तरता दी गई है और आर्टिकल 25 में है फ्रीडम ओफ कंसाइन्स और फ्री पोजेशन प्रैक्टिस और प्रोपगेशन ओफ रिलीजिन तो इसमें स्वतन्तरता दी गई है अंतकरन की स्वतन्तरता किसी भी धरम का वो पारण कर सकता है कोई भी व्यक्ति अभ्यास कर सकता है और प्रचार कर सकता है अपने धरम का तो यह freedom दी गई है article 25 में तो next question है निम्न में से सामाजिक नियाए से समबंधित समवेधानिक प्रावधान नहीं है मतलब जो social justice जो है उसका कौन से social justice का constitution में उलेख नहीं है यह हमसे पूछा गया है तो इसमें आ जाएगा third option क्योंकि बात की जाए बाकी चीजों की जैसे की SCST category के लिए नोकरियों में आरक्षन इसमें समवेधान में बात की गई है सेकिंड में बात की जाए विदाई का मेनुस उचाती जन जाती है तू अरक्षन यह भी समवेधान में बात की गई है और बाल श्रम निशेद यह भी समवेधान में उलेखित है थर्ड ओप्षन उलेखित नहीं है कि समान कारिये के लिए समान वेतन दिया जाएगा यह अभी नियम लागू हुआ है कुछ साल पहले ही तो समवेधान में नहीं है यह तीसरा ओप्षन तो थर्ड ओप्षन हो जाएगा इसमें सहीं लोकसभा की कारेवाई के संचालन के लिए आवश्यक गनपूर्ती क्या है वाट इस देखा होगा तो वह बैठक तभी हो पाएगी जब यह कोरम पूरा होगा मतलब इतने मेंबर लोकसभा में होने ही चाहिए कोई भी बैठक होने के लिए लोकसभा की तो यह होता है कोरम फिर गनपूर्ती इसमें आ जाएगा फूर्थ ओप्षन कूल सदस्य का एक बटे दस्वा भाग तो जो टोटल मेंबर्स हैं उनका एक बटे दस्वा भाग 545 हैं तो इसका आप 10 परसेंट देखिए तो लगबग 55 बनता है या 54 आप कह सकते हैं 55 54 मेंबर्स के होने जरूरी है लोकसभा में तभी उसकी बैठक हो पाएगी या फिर कारेवाई उसका संचालन हो पाएगा और वैसे मैक्सिमम स्ट्रेंद क्या होती है लोकसभा की मतलब कितनी सीटे होती है 592 होती है लेकिन हमारे एड कितनी है 545 है अगर ऐसे ही राज्ये सभा के लिए भी होता है यहीं कि राज्ये सभा में भी एक बन्टे-दश्वाबा परसेंट होना चाहिए तभी उसकी कारवाई हो पाएगी या फिर उसका संचालन हो पाएगा और अब ए हम elect कर सकते हैं तो next question देख लेते हैं भारत के समिधान की कौन से नुच्छेद में एक मंत्री परिश्द का प्रावधान है जो की राश्च्पति को उसके कारेओं के निर्वहन में सहायता करेगा तो मंत्री परिश्द से related article हमसे पूछा है कि काउंसिल और मेंबर्स कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है तो यह दिया हुआ है आर्टिकल 74 में आर्टिकल 74 में कहा गया है कि राश्पति के को परामश देने के लिए एक मंत्री परिश्द होगी तो next question है राज्जे के चुनावा युक्त को कौन युक्त करता है who appends the state election commissioner तो election commissioner वो होता है जो election से related जो चीजें हैं उनका ध्यान रखता है और यह होता है मतब चीफ कह सकते हैं एक तरह से elections का होता है यह चीफ तो हमसे पूछा गया है state election commissioner चीफ election commissioner नहीं पूछा गया है चीफ होता है जो पूरे देश का होता है state election commissioner होता है उसी state का एक particular state का commissioner होता है वो तो इसको point करते हैं समБंदित राज्ये का राज्यपाल. मतलब जिस स्टेट का बोलेंगे हम उसी स्टेट का वो राज्यपाल होता है जो उसे अपोइंट करता है. तो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग राज्यपाल अपोइंट करते हैं इसे. और Chief Election Commissioner की बात की जाए जो ये First Option में दिया हुआ है इसकी अगर बात की जाए तो इसको अपोइंट करते हैं भारत के राश्टपती क्योंकि राश्टपती की जैसा ही रोल होता है राज्यपाल का तो स्टेट में अगर कोई राश्टपती के जैसा काम होगा तो वो राज्यपाल करते हैं स्टेट में जो केंदर में काम राश्टपती करते हैं वही काम राज्ये में राज्ये की राज्यपाल करते हैं तो इसका ओप्शन हो जाएगा C भारत के सर्वोच नियाले के संबंद में निम्लिवर से कौन सा कतन सही नहीं है तो Supreme Court के बारे में कौन सा कथन इसमें सही नहीं है इसमें हो जाएगा Second Option रास्टपति द्वारा मांगे जाने पर सर्वोच चन्याले उनने प्रामश देने हिठ्टु बाद्ध्या है तो ऐसा नहीं है सर्वोच चन्याले बाद्ध्या नहीं है सर्वोच नियाले से राष्टपती परामश मांग सकता है ये सही है और राष्टपती को परामश देने के लिए सर्वोच नियाले बात दे नहीं है ये भी बिल्गुल सही है और लास्ट वाला भी सही है तो सही कौन सा नहीं है second option और हमसे not correct ही पूछा है तो second option इसमें answer होगा भारत के राष्टपती के चुनाव के निर्वाचक मंडल में शामिल है जो राष्टपती का चुनाव करते हैं उसके लिए एक electoral college होता है निर्वाचक मंडल होता है तो उसमें कुछ सदस्य सामिल नहीं होते हैं और कुछ होते हैं तो हमें उसी के बारे में बताना है इसमें क्यूंकि हमसे पूछा है कौन शामिल नहीं होते हैं सुर्य हमसे पूछा है कौन शामिल है तो इसमें आ जाएगा fourth option भारत की संसर तथा राज्यों की विदान सभाओं और दिल्ली और पुदुचेरी के संग शासित तो इसमें यह सब शामिल होते हैं अब केवल निर्वाचित क्यों शामिल होते हैं यह समझ लीजे निर्वाचित सदस्य ही शामिल होते हैं बाकी होते हैं लूमिनेंटेड्स अपको पता यह होगा लोकसवा राज्य सभा में jog in your economy करोमिनेट करते हैं तो पुदुच करते हैं बोसमेंनेंटे बंबर्स इसमें पाढ़ने लेते हैं तो स्व निर्वाचित जो मैंबर होते हैं वह पाढ़ लेते हैं जो elected members होते हैं तो ये बात ध्यान रखनी है तो fourth option इतमें correct हो जाएगा longest river of Asia is Asia की सबसे लंबी लंदी कुन जी है तो Asia की सबसे लंबी लंदी है यांग तीसी तो ये हो जाएगा ये हो जाएगा third option ये चाइना में बहती है next question है किली मंजारो परवत किस देश में अवस्तित है किली मंजारो माउंटें lies in which country तो किली मंजारो इस्तित है तंजानिया में अफरीका का अगर मैप देखें ऐसे ही ड्राफ्ट के तोर पर अफरीका का मैप देखेंगे आप तो लगबक यहां पर पड़ेगा यह किली मंजारो तंजानिया तंजानिया यहां पर पड़ेगा और इसी में इस्तित है किली मंजारो परवत नेक्स्ट कोश्चिन देख लेते हैं समताप सीमा पर ओशत्तापमान रहता है तो जो समताप सीमा होती है वहाँ पर ओशत्तापमान क्या रहता है तो पहले तो आप देख लीजी यह स्ट्रेटो पोज के बारे में हमसे पूच्छा है stratophose कहां पर होता है तो stratophose के बारे में जान लेते हैं देखें आपको पता होगा जो पृतिव पर हैं कुछ layers हैं ये 5 layers हैं कुछ इस तरह से तो जो सबसे पहली वाली layer है उसे हम बोलते हैं शोब मंडल और second को हम बोलते हैं समताप मंडल तो जो समताप मंडल है stratosphere है उसकी जो boundary होती है बाहरी जो boundary होती है उसको हम कहते है stratophose तो यहीं का temperature हम से पूछा गया है तो यहां का temperature average पूछा गया है average temperature होता है यहां का minus 50 degree minus 50 degree Celsius second option इसमें हो जाएगा correct basalt shell एक उदाहरन है basalt rock is an example of तो यह किसका एक्जामपल है यह एक्जामपल है extrusive igneous rock का तो बाहरी यह आगने shell का यह एक्जामपल है basalt shell अब next question है एक portion इस तर से दूसरे portion इस तर तक ओसत ओजा का प्रभाव होता है the average energy flow from one topic level to another is तो हमसे पूछा गया है आपने अगर food chain पढ़ी होगी food chain आपने देखा है कि कुछ इस तरह से जैसे होती है तो इसमें कैई सारे level होते हैं इससे ही हमसे पूछा गया है कि जो energy का फ्लो होता है वो किस तरह से होता है energy का फ्लो लग लग लेवल पे अलग लग पॉशन इस तरह पर किस तरह से energy का फ्लो होता है तो अभी मैं समझा देती हूं इसको सबसे पहले कौन आते हैं सबसे पहले आते हैं producers मतलब पोधे आते हैं पोधे या plants कह सकते हैं producers होते हैं क्योंकि खाना खुद बनाते हैं इसलिए producers कहते हैं इनको सेकंड नंबर पर आते हैं primary consumers जो पोधो को खाते हैं और फिर आते हैं secondary consumers जो की primary consumers को खाते हैं फिर आते हैं लास्ट में टर्शरी consumers मतलब तुरतिय भोगता जो की मानसाहारी भी मिलेंगे आपको नहीं मानसाहारी ही होते हैं secondary में आते हैं मानसाहारी और शाकारी दो तो टर्शरी में आते हैं जैसे चील बाज ही हो गए यह वहले पक्षी आते हैं चील बाज वगएरा तो अब इसमें क्या होता है जो energy flow होता है जो उपर की level में जैसे जैसे हम जाएंगे तो energy का flow कम होता जाता है जो next level पर portion इस तर जो उर्जा ट्रांसफर होती है जो energy transfer होती है कितनी होती है वह होती है 10% transfer मतलब हर level पर 90% energy का लोस हो जाता है हर level पर तो इस तरह हम कह सकते हैं जो average flow होता है energy का एक portion इस तर से दूसरे portion इस तर तक वह होता average 10% इसको detail में अगर मैं समझाओंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा तो मैं भी इतना ही रखती हूं तो इसका answer हमारा हो जाएगा 10% मेगा स्थनीज किसका राजदूत था तो मेगानिस्थ मेगा स्थनीज राजदूत था इसका फॉर्थ option सही हो जाएगा अब नेक्स्ट क्वेश्चन है वुवाज नोट दा नवरत्न ओफ चंद्रगुप्त दित्या स्कॉर्ट तो चंद्रगुप्त दित्य के नवरत्न थे दरबार में नवरत्न थे तो उन नवरत्न में कौन शामिल नहीं था तो यह था फाहया इसका अनसर हो जाएगा तो इसकीन है महराणा प्रताफ के हाथी का नाम क्या था तो ऱा दाने मोट महराणा प्रताफ एलिफेंस वाज तो यह था रामप्रसाद को नेक्स्ट क्रेश्चन है सोशल रिफोर्मर गौविंद गुरु वाज बोर्ण इने सामाजिक सुधारक गौविंद गुरु का जनम हुआ था तो इनका जनम हुआ था एक बंजारा फैमली में तो सी ओप्शन इसमें करक्ट होगा अब हूरोट चितावनी रा चुंगटिया तो यह एक रचना है यह किसने लिखी है यह पूछा गया हमसे तो इसमें आ जाएगा ओप्शन नमबर फोर केसरी सिंग बारहट तो इन्होंने लिखी है यह वली किताब तो नाम कुछ अलग सा है इसमें रीट वाले एक्जाम में क्या होता है राजिस्थान की भी कुछ हिस्ट्री जोग्रफिक पूछी जाती है तो कुछ क्वेश्चन से लिए गए हैं इसमें लंदन में वीर विनायक दामोदर सावरकर के लिए आगे अध्यने तू छात्रवर्ति की विवस्ता किसने की थी बतलब स्कॉलर्शिप किसने अरेंज की थी वीर विनायक दामोदर सावरकर के लिए तो इसमें आंसर हो जाएगा श्राम जी कृष्ण वर्वाने तो इन्हों ने ही इनके लिए स्कॉलर्शिप अरेंज की थी नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अनन्द टेंपल और पैगन डिनस्टी इस लोकेटेड इन तो आनन्द टेंपल है एक पैगन वरिश का वो कहां पर इस्तित हम से पूछा गया है आपको पता ही होगा जो यह मैंमर तक का एजो एरिया है और पाकिस्तान अफगानिस्तान वाला जो एरिया है पहले तो बाउंड अलगदेशों में रहेंगी तो हमसे वो पूछा गया कि कौन सी कंट्री में है तो यह है म्याम मार में तो सी ओक्ष्यन इसका करेक्ट हो जाएगा next question है तराइन का युद्ध किसने जीता तो तराइन के दो युद्ध हुए थे हमसे first battle की बात हो रही है first battle जो हुआ था वो हुआ था पृत्वीराज चोहान और मुहम्मद गोरी के बीच पृत्वीराज और मुहम्मद गोरी के बीच हुआ था ये battle तो सबसे पहले युद्ध में जीते थे पृत्वीराज चोहान इसमें हो जाएगा थर्ड ओप्शन करेक्ट फिर सेकंड बैटल हुआ था 1192 में तो 1192 में जब हुआ था तो बदला लेने आया था मुहम्मद गोरी अपनी पहली हारगा तो फिर सेकंड वाले में मुहम्मद गो तो निएक्ट्ट्र केस्षिन है राजिस्थान का कौन सा नरृत्यन 2010 में युनेशको की अमूर्त सांस्कृतिक दरोहर सूची में सम्मिलिट के गया है अब जानते ही होंगे जो कुछ अलग जो चीज़े होती आं अलग जो धरोहरे होती है उनको शामिल क्या जाता है यूने और यह है folk dance राजस्तान का इसे बेसिकली कोन करता है इसे perform करती है tribes वहां के जो जिनका नाम है काल बेलिया तो इसलिए इसका नाम रखा गया है काल बेलिया डांस और इसको सपेरा डांस भी कहते हैं तो यह folk dance राजस्तान का second option होगा next question है संत मीरा भाई के पती का क्या नाम था इनका नाम था भोजराज ये option हो जाएगा इसमें correct next question है चित्रकला शैली बढ़नी ठणी सम्मंदित है तो इसमें answer होगा first option वैसे जो मैंने इसमें सर्च किया था तो इसमें सावंत सिंग नाम आ रहा था तो ऐसा कोई नाम इसमें है नहीं तो हम a option पर ही जाते हैं इसमें सत्वंत परशाद next question है चुरू जिले के दद्रेवा ग्राम से संबंदित है तो इस संबंदित है गोगा जी तो इसमें हो जाएगा बी ओप्षिन नेक्स्क्रेशन है खेजरली आंदोलन में अपने जीवन का बलिदान किस ने किया तो यह यह किया था अम्रता देवी ने इसमें फौर्थ ओप्षिन करेक्ट होगा फैर्फित नेक्सक्रेश्शन है रोट Cau sweetheart है आनंदमंठ दिखा गया है वन्दे मात्रम यह किस न लिखा था यह लिखा था बंकीम चंदर चटर जी नहीं आए तो जब स्वधेशन अंदनल्छला था तो उसमें भी यह गाया गया थावन्दे मात्रम million तो यह इसमें मैंने करा दिया है 30 questions 2070 के रीट के पेपर के बाकी की जो बच्चे 30 questions है वो हम next part में करेंगे तो इनको आप अच्छे से याद कर लेना मैं तब याद भी करने की जुरूत नहीं है एक दूबर वीडियो को देखेंगे तो आप अच्छे से यह वाली questions की explanation आपको समझ में आई जाएगे तो मिलते हैं next part में इसी के so thanks for watching